छत्तीसगढ़ से सटे जंगलों में आदमखोर बाघ की दहशत, वनकर्मियों ने रात भर की गश्त, लोगों को किया सचेत। सोनभद्र के बीजपुर थाना क्षेत्र के छत्तीसगढ़ से सटे जंगलों में आदमखोर बाघ की दहशत से हड़कंप की स्थिति है। लोग काफी भयभीत भी है। बताया जा रहा है कि स्थानीय लोगों को मंगलवार रात्रि से ही बाघ की दहाड़ सुनाई दे रही है, जिससे आसपास के ग्रामीणों में दहशत का माहौल है। इसको देखते हुए वन विभाग की टीम सक्रिय हो गई और जहां रेंज के रेंजर समेत वनकर्मियों ने बीती पूरी रात्रि बीजपुर क्षेत्र के लखवार, महुली, बियाडांड, अंजानी, नेमना गांव में गश्त की और लोगों को जागरूक भी किया। बाघ का एक वीडियो भी वायरल हो रहा है, जिसमें स्थानीय लोगों में दहशत है, साथ ही वनकर्मी भी डरे हुए हैं। रेंजर राजेश सिंह ने बाघ के आने की पुष्टि की, कहा छत्तीसगढ़ से भटक कर आया है आदमखोर बाघ का जोड़ा। बता दें कि बीजपुर क्षेत्र में जराहा वन रेंज के रेंजर राजेश सिंह ने बताया कि बीती मंगलवार से ही स्थानीय लोगों के साथ ही वन कर्मियों ने भी बाघ के दहाड़ने की आवाज सुनी। रेंजर राजेश सिंह ने बताया कि छत्तीसगढ़ की सीमा पर नवाटोला के पास ही मंजुल संरचना नाम की एक पहाड़ी है, जो कि बाघों के रहने के लिए एक मुफीद है। इसमें ही बाघ के एक जोड़े की होने की संभावना जताई जा रही है, जो कि छत्तीसगढ़ के सेंचुरी क्षेत्र से भटक कर आया है। उन्होंने कहा है कि इसमें से नर बाघ आदमखोर है, जिसने छत्तीसगढ़ में भी कई घटनाएं की है और लोगों पर हमला किया। आदमखोर बाघ केवल इंसानों के मांस को ही पसंद करता है, जबकि मादा बाघ आदमखोर नहीं है। वन विभाग की टीम ने बीती रात्रि गश्त किया और स्थानीय ग्रामीणों से मिलकर उन्हें आदमखोर बाघ के खतरे के बारे में जागरूक किया। उन्होंने कहा कि यहाँ के ज्यादातर लोग पास में ही स्थित एनटीपीसी परियोजना में काम करते हैं और उन्हें देर रात्रि भी आवागमन करना पड़ता है। ऐसे में उन्हें यह भी समझाया गया कि वो अकेले ना निकले और ग्रुप में ही घर से आवागमन करें। साथ ही अपने पास एक मशाल और आदमखोर बाघ के देखने पर तत्काल उस मशाल को जलाकर चले, जिससे बाघ नजदीक नहीं आए। रेंजर राजेश सिंह ने कहा कि उन्होंने अपने उच्च अधिकारियों को इसकी सूचना दे दी है, जल्द ही कुछ अधिकारी भी मौके पर पहुंचकर जायजा लेंगे। एनटीपीसी परियोजना में काम करते हैं स्थानीय लोग, आवासीय परिसर में भी है डर का माहौल। रेंजर राजेश सिंह ने बताया कि यहां से जा रहा था कि स्थानीय लोग एनटीपीसी बिजली उत्पादन परियोजना में काम करते हैं और उन्हें देर रात्रि आवागमन करना होता है। ऐसे में उन पर खतरा बना हुआ है। लोगों को इस संबंध में जागरूक भी किया जा रहा है। आवासीय परिसर में भी बाघ के खतरे को देखते हुए डर का माहौल है। हालांकि परियोजना प्रशासन से इस संबंध में भी कोई प्रतिक्रिया प्राप्त नहीं हो सकी, लेकिन वन विभाग ने इस संबंध में जानकारी प्रशासन को दे दी है। रात्रि गश्त के दौरान बीती रात्रि क्षेत्रीय वन अधिकारी जरहा राजेश सिंह के साथ राजकुमार वन दरोगा, राजबली वन रक्षक राजेंद्र प्रसाद उपाध्याय, वन रक्षक नरेंद्र देव कुमार आदि लोग शामिल थे। सोनभद्र से रविंद्र पांडे की रिपोर्ट।
सर, अभी जरहा रेंज में बियाडांड ग्राम सभा में बाघ की सूचना मिली है, जहां पे आप पहुंचे, क्या उसमें क्या मामला है सर?
जी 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 सर। मामला ये है सर कि वहाँ पे मुझे भी सूचना आई, खबर आई कि बियाडांड के जो है पहाड़ी में जो है परसों से बाघ रुका हुआ है, 2-3 बच्चे हैं उसके साथ और वो आदमखोर है।
इसके पहले शक्ति नगर में भी सर देखा गया था कि 3 बच्चों के साथ एक मां दिखी थी, तो क्या आपके द्वारा क्या किया गया, क्या इससे ग्रामीणों से क्या जो भी वार्ता हुई, क्या बात हुई?
इस संबंध में मैं रात में जो है गश्त में पुलिस बल के साथ में भी गया था क्षेत्र में, और सबको जो ग्रामीण बाहर सो रहे थे उनको कहा कि आप लोग अंदर चले जाइए, रात में आग जलाइए, जंगल में जब भी जाइए तो झुंड में जाइए और आप लोग जो है जंगल के बहुत अंदर मत जाइए, जानवर वानवर लेकर करके जो है आसपास के क्षेत्र में करिए और आप लोग अपनी सुरक्षा स्वयं करिए।
जब आप लोग सर मौके पे गए तो वहाँ क्या मिला, क्या आप लोगों ने देखा, क्या कुछ देखे या कुछ ऐसा लगा?
2-3 ग्रामीणों ने यह मुझसे बताया कि सर रात में जो है उसमें आवाज़ कर रहा था, बहुत तेज़ तेज़ जो है दहाड़ रहा था, हम लोग डर गए और डर कर करके हम लोग वहाँ।